रूस में पकड़े गए आईएस आतंकी को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। रूस से मिल रही खबरों के मुताबिक इस आतंकी के निशाने पर भारत में BJP के एक बड़े नेता थे। रूस की खुफिया एजेंसियों ने यह दावा किया है कि आईएस का जो आतंकी पकड़ा गया है, इसका मकसद BJP के एक बड़े नेता को टारगेट करना था। रूस में आईएसआईएस का एक आतंकी पकड़ा गया। पूछताछ में खुलासा हुआ कि BJP के एक बड़े नेता को टारगेट करने के मकसद से वो भारत जाने की तैयारी कर रहा था। आईएस आतंकी से पूछताछ में बड़ा खुलासा, BJP नेता पर आत्मघाती हमले की साजिश की हुई थी। रूस में पकड़ा गया यह शख्स, ये पहले सीरिया और तुर्की का दौरा कर चुका है और वहां से रूस के जरिए भारत आना चाहता था और यहां आकर BJP के बड़े नेता को टारगेट करना चाहता था। सुसाइड बॉम्बिंग करने का
ये अपने किचन से ही क्लाउड किचन का कारोबार करते हैं। दिन में चार पांच घंटे ज्यादा काम करते हैं। हर महीने डेढ़ से दो लाख कमा लेते हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।
मकसद था इस आतंकी का। तुर्की में आतंकी ट्रेनिंग ली थी, रूस पहुंचा था और रूस के रास्ते ये भारत आना चाहता था और भारत में सत्ताधारी पार्टी यानी BJP के बड़े नेता को टारगेट करना इसका मकसद था। संवाददाता मनीष शुक्ला इस बड़ी खबर पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मनीष, इस आतंकी के पकड़े जाने को लेकर के क्या जानकारी है हमारे पास?
देखिए, अभी थोड़ी देर पहले ही उसका उसकी पिक्चर और वीडियो रिलीज़ किया है रशियन एजेंसीज़ ने और जिस तरीके से जो हमारे पास तस्वीरें पहुंची हैं उसके बारे में बताया जा रहा है कि 30 साल का ये युवक है जो टर्की में रहते हुए आईएसआईएस के जो आतंकी संगठन है उसमें शामिल हुआ था। हो सकता है थोड़ी देर के बाद इसके जो वीडियोज़ हैं वो हम आपको चैनल पर दिखाएं, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है कि जिस तरीके से रिपोर्ट्स आई है, ये कहा जा रहा है कि जिस आतंकी को पकड़ा है आईएसआईएस के आतंकी को रशियन एजेंसीज ने, वो BJP के किसी बड़े लीडर पर वो अटैक करना चाहता था। हो सकता है कि सरकार से जुड़े किसी मंत्री कोई टारगेट हो या फिर कोई BJP का बड़ा नेता हो। हालांकि अभी रशियन एजेंसीज ने ऑफिशियली पब्लिकली ये नहीं बताया है कि किस लीडर के ऊपर इस तरीके के अटैक करने की प्लानिंग रची जा रही थी।
जी।
और इस वजह से भी ये खबर बहुत बड़ी हो जाती है क्योंकि रूस ने बाकायदा ये इन्फॉर्मेशन भारत के साथ शेयर भी की है। अजीत डोभाल जो कि रूस गए हुए थे अभी पिछले दिनों, आ, ये बताया जा रहा है कि हो सकता है रूस की एजेंसीज और भारत की एजेंसीज ने मिल करके आ, ये इनपुट शेयर किए हों, जिसके बाद ये रूस ने कार्रवाई की हो।
अब इंतज़ार किया जा रहा है कि क्या जो रूस के अथॉरिटीज़ हैं इस शख्स को जिसको उन्होंने पकड़ा है वो भारत को देंगे वो, या फिर भारतीय एजेंसियां रूस जाएंगी और रूस की एजेंसियों के साथ वो इन्वेस्टिगेशन में शामिल होंगी। तो ये अपने आप में बड़ी खबर इस लिहाज से भी है कि लगातार हमने देखा कि I
बिल्कुल वो तस्वीर हम दिखा पा रहे हैं मनीष, वो तस्वीर हम दिखा पा रहे हैं जिस शख्स को रूस में पकड़ा गया है। ISIS का आतंकी सुसाइड बॉम्बिंग अटैक करना चाहता था भारत में। BJP के बड़े नेता को आत्मघाती हमले से उड़ाने की साजिश इस, इसी शख्स की थी। इसका चेहरा हम आपको सुरक्षा कारणों से नहीं दिखा रहे हैं और इस वक्त की बड़ी खबर अपने दर्शकों को दिखा दें, ये ISIS का वो आतंकी है जो कि रूस में पकड़ा गया है। इसका मकसद भारत आकर के BJP के एक बड़े नेता को आत्मघाती हमले में उड़ाना था। ISIS का आतंकी जिसे रूस की सुरक्षा एजेंसियों ने गिरफ्तार किया है और भारत को भी इस बारे में बाकायदा जानकारी दी है। आत्मघाती हमले की बड़ी साजिश नाकाम कर दी गई है। यह शख्स जिसने तुर्की में ट्रेनिंग ली थी, सीरिया भी होकर आया था और कट्टरपंथी है ये ISIS संगठन का, और इसका मकसद भारत आकर के BJP के एक बड़े नेता पर आत्मघाती हमला करना था। Zee News पर एक्सक्लूसिव तस्वीर उस आतंकी की जिसे रूस की एजेंसियों ने पकड़ा है। मनीष, हम तस्वीरें देख पा रहे हैं उस शख्स की और Zee News पर एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखा रहे हैं उस आतंकी की जो कि भारत में आकर के आत्मघाती हमला करना चाहता था।
जी हाँ, देखिए कुछ और जानकारी हमारे पास आ रही है। ये कहा जा रहा है कि जिस तरीके से प्रॉफेट मोहम्मद से जुड़ा जो भारत के अंदर एक कंट्रोवर्सी आई थी, कुछ स्टेटमेंट आए थे, उसको लेकर के ये शख्स बदला लेना चाहता था। हालांकि अभी इसकी पुष्टि का इंतजार हो रहा है। अगर आप देखें तो अलकायदा ने भी इस तरीके का थ्रेट किया था कि भारत पे वो हमले करेंगे और ISIS ने कई अपने जो जर्नल्स थे, जो उनकी मैगजीन होती है, उसमें उन्होंने इस तरीके की धमकी दी थी। और जिस तरीके से जानकारी हमारे पास आ रही है, अगर ये अपने आप में पुष्टि होती है तो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जब से हमने देखा कि जो कंट्रोवर्सी भारत में आई और इस जिस तरीके के स्टेटमेंट को लेकर के, तो क्या भारत अब जो ग्लोबल ये जो टेररिस्ट ग्रुप हैं उनके निशाने पर है और क्या एक बड़ा खतरा भारत के सामने है?
जी।
और क्योंकि अगर आप देखें तो इस वक्त जो रूस की जो एजेंसीज़ हैं, जो हमारे पास जानकारी आई है, उन्होंने भारत से जानकारी शेयर की है कि उन्होंने इस तरीके से कार्रवाई की है और और भारतीय एजेंसियां रूस से संपर्क करने वाली हैं और जानकारी इकट्ठे करने वाली हैं कि जो शख्स था वो किस तरीके से भारत आना चाहता था, क्या समुद्र के रास्ते, प्लेन के रास्ते या किसी और देश जो भारत का पड़ोसी कोई देश है वहाँ के ज़रिए वो भारत के अंदर दाखिल होकर के अटैक करना चाहता था। सबसे बड़ी बात कि भारत के अंदर किस तरीके से उसको यहाँ मदद मिलने वाली थी, क्या कोई यहाँ पर उसको सपोर्ट, कोई बेस उसका था, ये अपने आप में बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन है।
जी।
हमारे पास वीडियोज़ भी आ गए हैं और हम थोड़ी देर में आपको उस शख्स के स्टेटमेंट भी दिखाएंगे कि वो किस तरीके से भारत में हमले करने की बात कर रहा है।
जी मनीष, अगर बात की जाए भारत में जो पिछले कुछ दिनों में कई गिरफ्तारियां हुई हैं, जिसमें लोगों के व्हाट्सएप के जरिए और सोशल मीडिया नेटवर्क के जरिए इंटरनेशनल जो नेटवर्क होता है आतंकियों का, उससे जुड़े होने की बात सामने आई, तो आपने जो जिक्र किया मददगारों का, कहीं ना कहीं इस एंगल की पड़ताल होनी भी जरूरी है कि यहां जो स्लीपर सेल के लोग हैं, क्या उनके तार भी इससे जुड़े हो सकते हैं?
जी हाँ बिल्कुल, देख जी बिल्कुल, जिस तरीके से हम तस्वीर या वीडियो दिखा रहे हैं, हम आपको बताएं कि 92 बॉर्न है, यानी उन्नीस सौ बानवे में इसके डेट ऑफ बर्थ बताई जा रही है। 30 साल का ये युवक है और ये कहा जा रहा है कि ये सेंट्रल एशियन रीजन का है। अब सेंट्रल एशियन रीजन तो अफगानिस्तान के आसपास की जो देश हैं उनके उनके यहाँ भी इस तरीके का ISIS का थ्रेट है। और रूस को अगर आप देखें तो रूस से रूस के अंदर ISIS से जो तमाम जो इराक और सीरिया में जो फाइटर्स गए, 2000 के करीब खुद रूस के जो नागरिक हैं वो ISIS से जुड़े हुए थे, जो वापस लौट के आए हैं।
जी।
तो ये शख्स किस तरीके से भारत आना चाहता था, किस पर अटैक करना चाहता था, ये एक अपने आप में बहुत बड़ी बात होगी। कौन सा ऐसा हमारा पॉलिटिशियन है BJP से जुड़ा, कौन सा ऐसा बड़ा नेता है जिस पर यह हमला करना था और हमला कब होना था, कैसे करना था, और क्या भारत के अंदर कोई ISIS से अपना बेस या स्लीपर सेल बनाया हुआ था, चाहे दिल्ली हो चाहे आसपास के एरिया हो। क्योंकि हमने देखा कि ISIS के जो ज़्यादातर अटैक हैं, आप देखें तो हालांकि हम बड़े अटैक को अब तक नहीं होने दिया हमने, लेकिन एनआईए की अगर आप इन्वेस्टिगेशन देखें तो केरला में, तमिलनाडु में हमने ISIS के कई मॉड्यूल्स को पकड़ा है, हमने वेस्ट यूपी में भी कई मॉड्यूल्स को पकड़ा हुआ है।
जी।
तो ये हम नहीं कर सकते क्योंकि बेस यहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन किस तरीके से शख्स आएगा ये अपने आप में बहुत बड़ी बात यहाँ पर हो जाती है।
जी बिल्कुल मनीष, अपने दर्शकों को एक बार फिर से बता दें, रूस में ISIS का एक आतंकी पकड़ा गया है और इस शख्स का मकसद भारत आकर के BJP के एक बड़े नेता को टारगेट करना था। टारगेट करने का तरीका होता आत्मघाती हमला, सुसाइड बॉम्बिंग के जरिए उड़ाने का इसका मकसद था। यह शख्स जो पकड़ा गया है तीस साल का बताया जा रहा है, तुर्की में इसकी आतंकी ट्रेनिंग हुई, मध्य एशियाई देश का नागरिक है। भारत में सत्ता पक्ष के प्रतिनिधि निशाने पर थे। रूस के रास्ते भारत आने का यह प्लान बना करके इसकी मंशा थी। इस मामले में यह भी सामने आ रहा है कि जिस तरह से पैगंबर मोहम्मद की कथित अपमान को लेकर के जो विवाद खड़ा हुआ है, इसको लेकर भी ISIS इस मामले को भुनाना चाहता है। इससे पहले अलकायदा का मारा गया प्रमुख अल जवाहिरी भी इस तरह की बयानबाजी कर चुका था कि भारत को टारगेट करने के लिए लोगों को वो उकसा रहा था। ऐसे में बड़ा सवाल अब ये कि भारत की एजेंसियां क्या इससे जाकर के पूछताछ करेंगी या फिर रूस की ओर से इस आतंकी को भारत को भी सौंपा जा सकता है, यह भी बड़ा सवाल है। इन सब के बीच सुरक्षा निश्चित तौर पर अब जो सुरक्षा एजेंसियां हैं उनके कान खड़े हो गए हैं। भारत के सत्ता पक्ष के प्रतिनिधि को निशाने पर बनाने की कोशिश थी। मनीष हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ बने हुए हैं। मनीष, भारत की जो फ्रेंडली कंट्रीज है वहां से भारत आकर के, क्योंकि अगर सीरिया या तुर्की के रास्ते ये भारत आने की कोशिश करता वैलिड तरीके से, तो भी इसके ऊपर कहीं ना कहीं हल्की निगरानी जरूर रखी जाती। तो ऐसे में भारत की उन फ्रेंडली कंट्रीज को निशाना वहां से आने की कोशिश की जा रही है जहां अच्छे संबंध हैं, दोस्ताना संबंध है।
देखिए, एक और बात है कि हम, हमारा जो पूरा सेटअप है, हम ज़्यादातर पाकिस्तान से जो लोग आते हैं उन पर बहुत ज़्यादा नज़र रखते हैं, अफ़गानिस्तान से नज़र रखते हैं क्योंकि वहाँ से टेररिस्ट ग्रुप आते रहते हैं। चाइना से भी हमारा थोड़ा बहुत हम चाइनीज़ लोगों पर नज़र रखते हैं। उस लेवल पर टेरर से जुड़ा अगर मामले की बात करें तो सबसे ज़्यादा फोकस हमारा अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान रहता है। और यही एक रीज़न था कि हेडली जो कि यूएस सिटीजन भी था, पाकिस्तान सिटीजन था, उसने हमारी एजेंसीज को चकमा दे दिया। वो यूएस सिटीजन बन के आया था और हमारी एजेंसी पकड़ नहीं पाई थी। यहाँ भी अगर आप देखें तो सेंट्रल एशियन रीजन पर हमारा ज़्यादा नज़र नहीं होता है क्योंकि हमारे अब तक कोई वहाँ टेररिस्ट उधर से हमारे देश में अटैक करने नहीं आए। हाँ, ये ज़रूर है कि कश्मीर के अंदर अफगानी जो टेररिस्ट थे वो कुछ साल पहले तक आया करते थे।
जी।
इस वजह से आ, किस तरीके से ये टेररिस्ट यहाँ पर आता, अटैक करता और क्या हमारी एजेंसियाँ नज़र रखी हुई थी, इसको लेकर के ज़्यादा जानकारी नहीं है। लेकिन हो सकता है कि नेपाल के रास्ते, चूँकि बॉर्डर खुला है, बांग्लादेश के रास्ते या फिर पाकिस्तान, जहाँ अगर हमने देखा कि पीओके जैसे तमाम वहाँ से जो आतंकी घुसपैठ की कोशिश करते हैं, या फिर वैलिड आप पासपोर्ट लेकर के आप किसी क्या मालूम कि उसका बैकग्राउंड क्या है। कई बार ऐसा भी होता है कि आप लीगल तरीके से यानी बाकायदा वीज़ा लेकर आते हैं, स्लीपर सेल या मौजूद होते हैं, आपको वेपन देते हैं, एक्सप्लोसिव देते हैं और अटैक होता है।
जी।
तो ये भी एक तरीका हो सकता है। तो अटैक करने के तो कई तरीके हैं। अब इस जो शख्स को, जो तीस साल का युवक जिसको पकड़ा गया है, उस वो उसके अंदर क्या चल रहा था, किस तरीके से उसने प्लानिंग बनाई थी, चूँकि ऐसे अटैक अकेले नहीं होते, ज़रूर कोई ना कोई मदद कर रहा होता है। तो ये मददगार कौन है?
जी।
ऑफिशियल लेवल पर अगर आप बात करें, बड़े लेवल पर बात करें, ज़रूर Russia और भारत की जरूर कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन शेयर हुई होगी जिसको पब्लिक अभी नहीं किया जा रहा।
जी।
हो सकता है कुछ रेट्स हमारी एजेंसीज भी किसी जगह करें और एक बड़े मॉड्यूल का खुलासा करें।
मनीष, क्या इस बारे में सरकार की ओर से, जो सुरक्षा एजेंसियां हैं उनकी ओर से कोई ऑफिशियल जानकारी दी जा सकती है इस मामले को लेकर के?
देखिए, लगातार हम कोशिश कर रहे हैं कि जो एजेंसीज़ हैं, जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, उनसे हम जानकारी इकट्ठा करें। हमने सरकार के कई अधिकारियों से संपर्क किया हुआ है। अभी यही हमसे कहा जा रहा है कि वो ऑफिशियल लेवल बात नहीं करेंगे क्योंकि ये ऑपरेशन से जुड़ा मामला है और एक बार इन्फॉर्मेशन इकट्ठी हो जाएगी, क्योंकि जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पब्लिकली होगी हमारी एजेंसीज़ के लिए काम करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। तो ये हमें बताया जा रहा है। तो हो सकता है थोड़ी देर में भारत सरकार की तरफ से या विदेश मंत्रालय की तरफ से कोई स्टेटमेंट आए कि हाँ इस तरीके की कार्रवाई हुई है और भारत के पास इस तरीके की जानकारी रूस ने शेयर की है।
जी।
लेकिन जाहिर तौर पर यह पहली बार हमने देखा है कि इस तरीके से एक बड़े लेवल पर रूस से इंफॉर्मेशन शेयर की गई है, एक बड़े मॉड्यूल का जो भारत पर अटैक करना चाहता था, रशियन एजेंसीज ने कार्रवाई की है।
जी। मनीष, अगर बात की जाए इसका जो टारगेट था, जो पकड़ा गया शख्स है, इसका टारगेट था इसको लेकर के, क्योंकि राष्ट्रीय सुरक्षा का यह मामला है और इसमें अटकलें लगाना सही नहीं होगा, लेकिन जो बड़े नेता की बात कही जा रही है इसके बारे में क्या कोई हिंट मिल सकता है कि कौन बड़ा नेता था इस आतंकी के टारगेट पर? दूसरी बात, क्या रूस के साथ रूस के साथ अब तक ऐसा कोई मामला नहीं आया जब एक्स्ट्राडिशन की कोई बात हो तो भारत के रूस के साथ एक्स्ट्राडिशन को लेकर के या फिर जो एजेंसियों के बीच तालमेल को लेकर के किस तरह के संबंध हैं?
देखिए, आपको ये बताएं कि जो एससीओ है जो बनाया गया है, जिसमें चाइना, Russia जैसे देश हैं, उनके बीच टेरर को लेकर के कॉपरेशन पर बाकायदा फोकस किया गया है और कई मीटिंग एनएसए लेवल की एससीओ समिट में की गई है। तो अभी हम ये नहीं कह सकते कि हमारा कॉपरेशन नहीं है, हमारा कॉपरेशन है। दूसरी बड़ी बात कि अगर ये शख्स जिसको पकड़ा गया है, जिसको रूस ने कहा है कि वो हमारे देश का नागरिक नहीं है, वो सेंट्रल एशियन रीजन का है, तो रूस को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, वो भारत को एक तरीके से इस शख्स को, इस टेररिस्ट को वो दे दें, क्योंकि इसमें उनको लीगल अड़चन नहीं आएगी, वो डिपोर्ट कर सकते हैं।
जी
लेकिन अगर जिस देश का वो है, उस देश ने अगर ये कहा कि नहीं ये हमारा नागरिक है और हम इसका चाहते हैं, तो एक लीगल इशू आएगा। तो अभी तक ऐसा लगता नहीं है कि भारतीय एजेंसियां इसमें कोई उनको दिक्कत आएगी।
ठीक है मनीष, मनीष इसी मामले पर सिद्धांत सिब्बल हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी दे रहे हैं, उनका क्या उनके पास जानकारी है?
ये हो सकता है हमारी एजेंसी।
सिद्धांत की बात हम सुन लेते हैं।
Russia ने कहा है कि उन्होंने इस्लामिक स्टेट के एक ऑपरेटिव को धर दबोचा है जो भारत में आके आत्मघाती हमले करने की कोशिश करने जा रहा था। और ये जो पर्टिकुलर पर्सन है ये सेंट्रल एशिया के किसी देश का है और उसे इंडोक्ट्रिनेशन टर्की में मिली थी, जहां पर आ, उसकी मुलाकात हुई थी कुछ टेरर ऑर्गेनाइजेशन के लीडर से। और कहीं ना कहीं मैं आपको बता दूं कि आ, जो रिलीज़ है, जो लंबी रिलीज़ जो जारी, जारी की गई है, उसके अंदर डिटेल से बताया गया कि कैसे वो भारत की तरफ रवाना होने वाला था और जब उसको धर दबोचा और कहीं ना कहीं जो उसका मकसद था कि कैसे यहाँ पे एक बड़ी आतंकी घटना कर सके। पर इसके अलावा मैं आपको बता दूं, काउंटर टेरर के मसले को लेकर भारत एक लीड रोल प्ले कर रहा है। हमने देखा कि कैसे भारत चेयर है counter terror committee United Nation Security Council का, और अक्टूबर में एक अहम बैठक करेगा यहाँ भारत में। इसके अलावा इस्लामिक स्टेट की अगर बात कर लें तो भारत ने अपने कंसर्न जाहिर करे हैं। मैं आपको बता दूं, पिछले हफ्ते ही एससीओ की एनएसए मीटिंग हुई थी और वहाँ पे भारत के डेप्टी एनएसए विक्रम मिस्त्री, उन्होंने भी शिरकत करा था और कहीं ना कहीं बताया था कि कैसे एक तरफ से इस्लामिक स्टेट एक बड़ा कंसर्न है भारत के लिए और कैसे उसने अफगानिस्तान के अंदर भी जो आतंकी घटनाएं हैं वो की हैं। सिद्धांत सिब्बल, Zee News के लिए नई दिल्ली।
इस बड़ी खबर पर हमारी नजर लगातार बनी हुई है। रूस में आईएस का आतंकी पकड़ा गया है, जिसका मकसद भारत में आकर के एक BJP के बड़े नेता को टारगेट करना था, सुसाइड बॉम्बिंग का प्लान था। इस बड़ी खबर पर हम लगातार बने रहेंगे। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
ये अपने किचन से ही क्लाउड किचन का कारोबार करते हैं। दिन में चार पांच घंटे ज्यादा काम करते हैं। हर महीने डेढ़ से दो लाख कमा लेते हैं। इनसे सीखना है तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए।